हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे Whole-wheat Carrot Cake। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और साथ ही 100% हेल्दी है। आप इसे जी भर कर खा सकते हैं, वो भी बिना किसी गिल्ट के। हमने इसमें अंडा यूज़ नहीं किया है, हम इसे पैन में बनाने वाले हैं ताकि इसे हर कोई अपने घर में आराम से बना सके। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे वन थर्ड कप दही, थोड़ा सा गाढ़ा दही लेंगे, वन थर्ड कप दूध लेंगे, वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे, 80 ग्राम यहाँ पर मैंने ब्राउन शुगर ली है, आप 80 ग्राम से 100 ग्राम तक यूज़ कर सकते हैं। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छान लेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा, एक से दो पिंच इसमें हम दालचीनी का पाउडर डाल रहे हैं, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और एक पिंच हम इसमें छोटा थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसको छान लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं आधा कप ग्रेट की हुई गाजर और इसमें थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के डाल सकते हैं। ये मैं ड्राइड प्लम्स डाल रही हूँ, थोड़े से सनफ्लावर सीड्स, थोड़े से ड्राइड एप्रिकोट्स और ये चॉप्ड आलमंड्स या बादाम हैं बारीक कटे हुए, और ये काजू बारीक कटे हुए, और ये पम्पकिन सीड्स। और थोड़े थोड़े से हमने रख लिए हैं जो हम ऊपर गार्निश के लिए लगाएंगे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटे में। आटे में मिक्स करने से ऐसा होगा कि ये जो जब आप इसे बेक करेंगे तो ये बेस में जाके नीचे नहीं बैठेंगे, ये पूरे केक में इवनली फैल जाते हैं। अब हम केक बेक करने के लिए एक पैन लेंगे और उसमें हम नमक डाल देंगे। नमक आपको थोड़ा डार्क कलर का लग रहा होगा क्योंकि मैंने इसे बेकिंग में कई बार यूज़ किया है, इसीलिए इसे इवनली अच्छे से फैला देंगे और हम इसे गैस पर रख देंगे ढक करके कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए, ताकि जैसे हम अवन को प्री हीट करते हैं ये बिल्कुल प्री हीट हो जाएगा। अब हमारे गीले और सूखे इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल तैयार हैं, तो अब हम इन्हें मिक्स करेंगे। अब हम गीली सामग्री में सूखी सामग्री डालेंगे। पहले मैं आधी डाल रही हूँ, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम कट एंड फोल्ड मेथड से। और फिर बाकी की सामग्री भी हम इसमें डाल देंगे। बेकिंग में आप अवन में भी इसे बेक कर सकते हैं, 180 डिग्री पर ये 25 से 30 मिनट में बेक हो जाएगा। या फिर आप इसे एयर फ्रायर में भी कर सकते हैं, माइक्रोवेव में भी कर सकते हैं, या इस तरह से जैसे मैं पैन में कर रही हूँ तो आप इस तरह से कढ़ाई में या कुकर में भी कर सकते हैं। अगर आप कुकर में करें तो उसकी जो विसल है ऊपर की हटा दें, जो वेट होता है। अब हम इसमें चार से पाँच ड्रॉप्स इसमें वनीला एसेंस की डाल रहे हैं। थोड़ा सा दूध डालेंगे ताकि ये जो बैटर है थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसीलिए।
अब हमारा जो केक का बैटर है वो बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है और हमने अपने जो केक टिन को तैयार कर लिया है, ये सिक्स बाय सिक्स इंचेस का केक टिन है। हमने इसे ग्रीस करके इस पर बटर पेपर लगा लिया है और अब हम इसमें केक का बैटर डाल देंगे। इसे स्पैचुला से इवनली फैला देंगे। अब हम जो सारे जो बचे हुए ड्राई फ्रूट्स थे, हम उसे एक कटोरी में डालेंगे और उसमें हम थोड़ा सा आटा डालेंगे, तकरीबन वन फोर्थ टी स्पून। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसा करने से अगर आप इसे अवन में बेक करेंगे तो ये ऊपर से जलेंगे नहीं। हम ये सारा ड्राई फ्रूट्स केक के ऊपर डाल देंगे और इसे दो से तीन बार टैप करेंगे ताकि जो भी एयर बबल्स हों वो निकल जाएँ। अब ये पैन अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब हम इसके ऊपर रख देंगे ये केक टिन और इसे कवर कर देंगे। अगर आपके पास ऐसी ग्लास लिड है तो, अगर स्टील का ढक्कन हो तो आप उससे भी कवर कर सकते हैं। और पूरे 40 मिनट तक हम इसे बेक करेंगे लो फ्लेम पर। और पूरे 40 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं केक कितना बढ़िया सॉफ्ट तैयार हुआ है। ये बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बना है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे, एक प्लेट ऊपर रखेंगे और इसे इस तरह से पलट देंगे। और ये केक हमारा बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है। इसका बटर पेपर हम हटा देंगे और इसे सीधा करके देखेंगे। ये देखिए केक कितना सॉफ्ट बना है। और जब ये केक बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी आप इसे काटें, लेकिन मैं अपने आप को रोक नहीं पा रही हूँ इस केक को काटने से और खाने से, तो इसलिए मैं इसे थोड़े गर्म में ही काट रही हूँ। और ये देखिए केक कितना बढ़िया और सॉफ्ट बना है, बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी है। आप सोच नहीं सकते कि हमने इसे गेहूं के आटे से बनाया है। तो आप भी इस मॉइस्ट, सॉफ्ट और टेस्टी और हेल्दी केक को अपने घर में ज़रूर बनाएं और बिना किसी गिल्ट के जी भर कर खाएं। तो अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching.